पहले तो मैं भारत देश की जनता को, 140 करूड जनता को कुस्ति संग की तरफ से बधाई देता हूँ कि पिछले चार ओलंपिक से लगातार जो क्रम बना हुआ था मेडल लाने का, इस बार भी वो मेडल आया परन्तु हमारे मेडल और भी जादे आ सकते थे, जो 6 मेडल भारत देश को आये हो, 6 मेडल अके रे कुस्ति ला सकता था लेकिन कुस्ति पिछले 18-15-16 महीने जो डिश्टर्व रही, उसकी वज़े से इतना मेडल नहीं आ पाया उसमें होफफुल रही है, फैसला अपने पक्ष में ही आएगा, तो कुछ कारण से उन्होंने डेट बढ़ा दिया, कारण क्या दिया, किस कारण से बढ़ाया है, ये नहीं बताया, लेकिन लगातार फिर डेट 16 तारीक कर दिया है भारती कुस्ती संग इस मामले में क्या सोचता है, जो सिल्वर मेडल को लेकर एक पोलिंग और इशू जो है, उसको लेकर भारती कुस्ती संग क्या चाहता है या क्या नहीं भारती कुस्ती संग तो चाहता है कि वो किसी का ब्यक्तिगत मेडल नहीं है, तो भारत देश का जब भी कभी भी गिना जाता है कि उलम्पिक में भारत कितना मेडल पाया तो भारती कुस्ति संग भी चाह रहा है कि वो मेडल मिले बाकी जो कंट्रोवर्सी हुए उसमें भारती कुस्ति संग नहीं जाना चाहता है खेलना किस वजन में खिलाडी खेलेगा यह उसका स्वतंत्र का निर्ड़य होता है लेकिन निर्ड़य लेने से केवल नहीं होता है खिलाडी की जिम्मेदारी है कि जिस वजन में खेल रहा उस वजन में अपना वेट वो कंस्टेंट रखे बार बार वजन घटाना खिलाडी के सारीरिक स्वास्त पर भी नुकसान करता है वजन घटाने से उसके लीवर किडनी सप्पे असर पड़ता है तो वो खिलाडी का निड़ा है लेकिन उसी वजन में हर खिलाडी को खेलना चाहिए किसी भी गेम का और जिसमें वो अपना वजन हमेशा कॉंस्टेंट रख सके कीलो पचास सौक दूसर अगिस्तना कांतर है तो इस चीजों को लेकर उनके साथ ऐसा किया जा रहा है अगर उनके साथ जान बूझ कर यह किया जाता तो उन्होंने जो फीजियों मांगा उनको दिया गया जो डॉक्टर मांगा वो डॉक्टर उनको दिया गया जो फेसेल्टी उन्होंने मांगे उन्होंने कहा कि मैं हंगरी म के लिए पर्टिकुलर कोच के लिए कहा उसको दिया गया अगर इस तरह कि कोई किसी के साथ दुर्भावना से कोई काम नहीं किया गया है और कुस्ती में वही लोग ट्रोलिंग कर रहे हैं वही कुछ तथाकतित नेता बयान दे रहे हैं जिनको कुस्ती के बारे में ABCD बाकी ज जानकारी दुर्ष्ट कर लें कि कुस्ती की क्या होता है क्या उसमें नियम है कैसे वजन होता है क्या सारी कुछ की जानकारी कर लें कैसे कुस्ती UWW के कुष्टी का नियम ले करके पढ़ने उसके बाद बैट करके टीवी पे बयान दें या कहीं भी बयान दें बयान जारी कर देना बहुत आसान होता है लेकिन बिना नियमों को जाने ऐसा बयान नहीं देना चाहिए